बच्चों, अब तक हमने इस अध्याय के अंतर्गत कुछ बीमारियों की बात की। वो बीमारियाँ कौन सी थी? कुछ संक्रामक थी, कुछ असंक्रामक थी। यानी कुछ ऐसी संक्रामक बीमारियाँ थी जो पैथोजेंस के ज़रिए फैलती थी और एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को फैलती थी। और ऐसे ही कुछ असंक्रामक बीमारियाँ हैं जो पर्टिकुलर उसी व्यक्ति विशेष तक ही रहती हैं। अब हम आ, कुछ औषधियाँ या ड्रग्स की बात करेंगे और ड्रग्स के क्या प्रभाव होते हैं इस पर हम चर्चा करेंगे। तो बच्चों, जैसे हम जानते हैं कि प्राचीन काल से ही मनुष्य जो है ये जो पैथोजेंस हमारे वातावरण में रहते हैं इनसे प्रभावित होता रहा है। इसका मतलब है कि मनुष्य जो है इनके ज़रिए किसी न किसी बीमारी से ग्रसित होता रहा है। तो इन बीमारियों से बचाव के लिए, इनके उपचार के लिए प्राचीन काल से ही जड़ी बूटियाँ, औषधियों की खोज की जाती रही है। तो कुछ ऐसी जड़ी बूटियाँ हैं, औषधियाँ हैं जिनका उपयोग जो है कुछ बीमारियों की की सुरक्षा के लिए, यानी कुछ ऐसे जीवों से जो हमारे शरीर में प्रवेश कर जाएँ और हमें रोगग्रस्त ना कर सके, उनसे सुरक्षा के लिए, या कुछ बीमारियों की पहचान के लिए, या कुछ बीमारियों के ट्रीटमेंट के लिए जो है ऐसी जड़ी बूटियाँ या औषधियों का जो है उपयोग किया जाता रहा है। तो यही औषधियाँ जो हैं वो ड्रग कहलाती हैं। अब इनका जो उपयोग है आ, किसी खास उद्देश्य के लिए किया जाता है, यानी किसी बीमारी से बचाव के लिए या उसके उपचार के लिए। लेकिन आजकल जो है वर्तमान परिस्थितियों में यदि देखा जा रहा है तो इन औषधियों का उपयोग जो है वो लगातार जो है वो बढ़ता जा रहा है। और ऐसी हालत भी हो जा रही है कि कुछ व्यक्ति लगातार इनके उपयोग से एडिक्ट होते जा रहे हैं, यानी उस पर उनकी निर्भरता बढ़ते जा रही है। तो ये कौन-कौन सी औषधियाँ हैं और जो शरीर को ख़राब कर रही हैं, बहुत ज़्यादा प्रभावित कर रही हैं, उनके बारे में हम बात करते हैं। तो कुछ औषधियाँ जो हैं हमें जैसे पौधों से मिलती हैं, पौधों से प्राप्त होने वाली औषधियाँ वो कौन-कौन सी हैं, जैसे इनमें कुछ एल्केलॉइड्स होते हैं। एल्केलॉइड्स में जैसे मॉर्फिन है, कोडिन है, कैफीन है, ये जो है एल्केलॉइड्स के रूप में मिलती हैं। कुछ ऑयल हैं तो कैस्टर ऑयल है, क्लोव ऑयल है, ये यूकेलिप्टस से भी ऑयल मिलता है, तो ये भी एक तरह की औषधि है। आ, कुछ गम यानी गोंद है तो अरेबिक गम है, अगर अगर है, कुछ टैनिन्स हैं, ये भी हमें पौधों से मिलते हैं। कुछ औषधियाँ जो है हमें जंतुओं से मिलती हैं। अब जंतुओं से मिलने वाली जैसे हैं इंसुलिन है, लिवर एक्सट्रैक्ट है, थायराइड एक्सट्रैक्ट है, हिपेरिन है। ऐसे ही फ़िश कॉड लिवर ऑयल है, ये भी हमें जंतुओं से मिलता है। तो इस तरीके से ये जंतुओं से हमें मिलती हैं और कुछ ऐसे औषधियाँ हैं जो जिनसे यानी बैक्टीरिया और फंगस से यानी सूक्ष्म जीवों से भी हमें प्राप्त होती हैं। तो ये सूक्ष्म जीवों से प्राप्त होने वाली जो एंटीबायोटिक्स हैं, कुछ का नाम तो आपने सुना ही होगा और ये हैं पेनिसिलिन है, इसका नाम आपने सुना होगा। ऐसे स्ट्रेप्टोमाइसिन है, नियोमाइसिन है, क्लोरमफेनिकॉल है, एरिथ्रोमाइसिन है, ये जो है ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म से प्राप्त होती हैं। इस तरह से ये हमें पौधों से, जंतुओं से और माइक्रो ऑर्गेनिज्म से प्राप्त होने वाली औषधियाँ हैं। कुछ हमें खनिज लवणों से भी प्राप्त होती हैं। वो खनिज लवणों से प्राप्त होने वाली औषधियाँ कौन सी हैं? जैसे कि लिक्विड पैराफिन है, जिप्सम सॉल्ट है, मैग्नीशियम सल्फेट है, बोरिक एसिड है। तो ये जो है खनिज लवण से प्राप्त होती हैं। अब कुछ औषधियों को जो है उनके असर के आधार पर यानी कैसे ये प्रभाव शरीर में इनका पड़ता है, तो इस आधार पर दो कैटेगरीज में इनको बांटा गया है। एक है साइकोट्रॉपिक और दूसरी है साइकोडेलिक ड्रग्स हैं। अब ये साइकोट्रॉपिक जो ड्रग्स हैं इसको भी चार कैटेगरीज में बांटा गया है। एक है शामक यानी सिडेटिव, ये दर्दनाशक पीड़ाहारी होती हैं और कुछ ट्रैंक्विलाइजर्स हैं, कुछ ऑपरेटिव नारकोटिक्स हैं और कुछ जो हैं स्टिमुलेंट है। तो इस तरीके से इनको आगे कैटेगराइज किया गया है। अब जो पहला प्रकार है वो सिडेटिव है, यानी ये पीड़ाहारी होती हैं। तो ये क्या करती हैं, ब्रेन को इनएक्टिव कर देती हैं। इससे बॉडी जो है निश्चिंत, सुस्त और स्वतंत्र हो जाती है। इसके जो उदाहरण हैं वो हैं वैलियम है, ऑक्जे जेपाम है। इनको स्लीपिंग पिल्स भी कहते हैं क्योंकि इनको लेने से जो है वो नींद आती है। और व्यक्ति यदि इसका एक बार इसका उपयोग करता है और फिर धीरे धीरे बार बार इसका उपयोग करने लग जाता है तो इसका वो एडिक्ट हो जाता है। यानी जब भी नींद नहीं आती है तो वो फिर इस तरह की गोलियाँ लेता है। तो ये गोलियों के एडिक्ट होने के कारण जो है दूरगामी इसका जो प्रभाव है बहुत ज़्यादा खतरनाक होता है। कोई भी ड्रग्स हो, कोई भी इस तरह की औषधियाँ जो हैं वो शरीर के जो हैं अंगों को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती हैं। और मुख्य रूप से देखा जाए तो सेंट्रल नर्वस सिस्टम को जो है, यानी इसका जो मुख्य भाग है ब्रेन है, इसको काफ़ी ज़्यादा प्रभावित करती हैं। तो ये पहला प्रकार है। दूसरा है ट्रैंक्विलाइज़र है। ये जो है बिना निद्रा के तनाव और व्याग्रता जो है उसको दूर करती हैं। तो यदि किसी को तनाव होता है तो वो इस तरह की दवाइयाँ लेता है। तो इसके जो कुछ एग्जाम्पल्स हैं वो फिनोथियाजिन्स है, बेंजोडाइजेपिन्स है, इस तरह की ये औषधियाँ जो हैं वो लोग लेते हैं। तीसरा जो है ऑपिएट नारकोटिक्स है। ये जो है ऑपिएट नारकोटिक्स जो है इसमें जो है अफीम के व्युत्पन्न आते हैं। तो आपने नाम सुना होगा हेरोइन का, कोकिन का, कोडिन का। तो ये अफीम से ही प्राप्त किया जाता है। हेरोइन जो है स्मैक के नाम से बहुत ज़्यादा मशहूर है और बहुत ज़्यादा घातक भी है। विषैला एक तरह का रसायन है कहना चाहिए। तो इंटरनेशनली लेवल पे इस पर बैन है, लेकिन फिर भी लोग जो हैं इसका गैर कानूनी तरीके से स्मगलिंग करते हैं, एक दूसरे लोगों तक ये पहुंचाते हैं। तो सर हर जगह की जो गवर्नमेंट है कोशिश कर रही है कि इस पर बैन लगे, लेकिन लग नहीं पाता है। तो ये हेरोइन जो है ए, ऐसा पदार्थ है जो अफीम का जो यानी पॉपी का एक पौधा है, उसकी एक स्पीशीज़ है, पेपेवर सोमनीफेरम है, उसके लेटेक्स के एक्सट्रैक्शन से प्राप्त किया जाता है और मॉर्फिन के एसिटिलाइजेशन से प्राप्त किया जाता है। तो इस हेरोइन को जो लोग हैं वो कैसे लेते हैं, या तो सूंघ कर लेते हैं, नाक के पास रख के ज़ोर से सांस लेते हैं ताकि वो अंदर चला जाता है, या इंजेक्शन्स के थ्रू लेते हैं। तो ये इसके और भी जो भी मार्फिन वगैरह है वो भी काफ़ी ख़तरनाक होता है। तो क्यों लेते हैं? असल में जो भी वर्तमान परिस्थितियाँ हैं उससे दूर भागना चाहते हैं, या कोई तनाव है, डिप्रेशन में है, कोई चिंता है, तो उससे बचने के लिए ये लिया जाता है। लेकिन देखा जाए तो ये कुछ समय के लिए कहना चाहिए प्रभावित होते हैं, यानी उस समय की परिस्थितियों को लोग भूल जाते हैं, लेकिन वापस जो है उसी दुनिया में ही आना पड़ता है, उसी चिंता के साथ जीना पड़ता है। आ, लेकिन इसका शरीर में जो है, जैसे बात की कि बहुत ज़्यादा प्रभावित करता है, नर्वस सिस्टम को प्रभावित करता है। आ, इसमें जो है पुतलियाँ जो हैं वो सिकुड़ जाती हैं, तीव्र प्रकाश को ऐसे व्यक्ति सहन नहीं कर पाते हैं। और फिर जो इसके आदी होते हैं तो यदि ये लेना बंद कर देते हैं तो इनकी पेशियों में अकड़न हो जाती है, दर्द होने लगता है। तो इस तरीके से ये लगातार फिर उसके क्या हो जाते हैं, एडिक्ट हो जाते हैं और धीरे धीरे शरीर ख़त्म होते जाता है। ख़त्म का मतलब उसकी कार्य क्षमता प्रभावित होगी, कम होते जाएगी। तो ये जो ऑपिएट नारकोटिक्स है, इसको लोग जो है निगल कर, सूंघ कर, इंजेक्शन के थ्रू जब लेते हैं तो इसका एक साइड इफ़ेक्ट क्या है?
तो यदि इंजेक्शंस के थ्रू ले रहे हैं, जैसे हमने एड्स में बात की थी कि यदि डिस्पोजेबल सिरिंज का उपयोग किया जाता है तो इससे बचा जा सकता है। तो एक्चुअली में ऐसे जो लोग हैं जो इन ड्रग्स का उपयोग करते हैं तो इंजेक्शन के थ्रू लेते हैं। तो होता क्या है कि यदि वो डिस्पोजेबल नहीं रही, किसी की यूज्ड वाली रही, तो इससे एड्स और हेपेटाइटिस बी जैसे बीमारियों के होने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। एक चौथा प्रकार और है स्टिमुलेंट का है। ये जो है काफ़ी ज़्यादा ब्रेन को एक्टिवेट कर देता है। इसका मतलब है शरीर में काफ़ी ज़्यादा सतर्कता और जागने की क्षमता बढ़ जाती है। तो लोग क्या करते हैं, इस तरह के स्टिमुलेंट लेते हैं, इसको एज अ रिफ्रेशर की तरह लेते हैं। तो इसमें है कोकीन है और कैफीन आता है। तो चाय, कॉफ़ी में या अन्य पेय पदार्थों में इसको कोकीन और कैफीन को लोग लेते हैं। तो कोकीन जो है एक सफ़ेद रवेदार पदार्थ है और ये कोकीन जो है कोका नामक पौधे से प्राप्त होता है। और ये कोका जो पौधा है वो दक्षिण अमेरिका का मूल पौधा है और इसकी शुरुआत भी कहना चाहिए वहीं से हुई। बहुत प्राचीन ज़माने से जो है वहाँ के लोग इसकी पत्तियों को यानी कोका की पत्तियों को जो है वो चबाते थे, तो एक तरह का नशा आता था। धीरे धीरे ये जो है पूरे वर्ल्ड में फैल गया और अब तो बहुत ज़्यादा इसका उपयोग लोग करते हैं। भारत में सबसे ज़्यादा उपयोग जो है इनका ही किया जाता है। कोकीन है, कैफीन है, मार्फिन है। तो ये उपयोग तो किया जाता है, लेकिन इसका शरीर में भी कितना ज़्यादा प्रभाव पड़ रहा है इस पर भी हमें ज़रूर सोचना चाहिए। कोकीन का उपयोग जो है वो खिलाड़ी भी करते हैं और खेल के समय इसका दुरुपयोग करते हैं, क्योंकि कोकीन को लेने से जो है शरीर की क्षमता जो है वो बढ़ जाती है, कार्य क्षमता बढ़ जाती है, सतर्कता बढ़ जाती है, तो इसका दुरुपयोग करते हैं। दूसरे जो कैटेगरी है वो साइकोडेलिक ड्रग्स हैं। ये जो है भ्रम पैदा करने वाले ड्रग्स हैं, यानी इनको हेल्यूसिनोजन कहते हैं। असल में ये मनुष्य के विचारों और उसकी भावनाओं को परिवर्तित करके, जो एक्चुअली कंडीशंस है उसको परिवर्तित करके उसमें भ्रम की स्थिति पैदा करते हैं। तो इसलिए जो है ये भ्रम वाली दवाइयाँ हैं, ये ड्रग्स हैं और इसमें कई ऐसे रासायनिक पदार्थ जो हैं इस के अंतर्गत जो है वो आते हैं। वो है कैनाबिस सटाइवा भांग का जो पौधा है, उसके बहुत सारे ऐसे उत्पन्न है उससे निकालते हैं। तो कैनाबिस सटाइवस के एक जो पुष्प क्रम है यानी इन्फ्लोरिसेंस है, उससे ये कुछ के नाम जैसे कि मैरिजुआना है, हशीश है, चरस है, गांजा है, उनसे प्राप्त किया जाता है। ये जो है इसमें और एलएसडी और पेपरेडिन है, ये भी आता है। एलएसडी जो है वो एक तरह का नशीला पदार्थ है जो शराब से कम प्रभावशाली है। ये ब्रेन को अस्थायी रूप से प्रभावित करता है। इसमें जो है रोमांच और सनसनी पैदा होती है इसको लेने से। तो एक्चुअली एलएसडी को लेने वाले जो हैं वो कम उम्र के विद्यार्थी, कम उम्र के लड़के लड़कियाँ इस ओर प्रेरित होती हैं कि पहली बार जो है इसको लेके देखें, यानी जिसको लेने से जो है रोमांच पैदा होता है, अद्भुत आनंद की प्राप्ति होती है, ऐसा आ, वो युवा वर्ग सोचता है। तो उस आ, सोचने के कारण जो है वो इस ओर प्रेरित होते हैं और एक बार जब ये लेना चालू करते हैं तो धीरे-धीरे वो इसके गुलाम बन जाते हैं। तो ये इस तरीके का है। और ये एलएसडी जो है वो कैसे प्राप्त किया जाता है, एक तरह का जो कवक है वो क्लेविसेप्स परप्यूरा है, उससे प्राप्त किया जाता है। तो ये हो गया। और एम्फेटामिन कह लें, बार्बिट्यूरेट कह लें, बेंजोडाइजेपिन कह लें, ये जो कुछ दवाइयाँ हैं या कहना चाहिए जो ड्रग्स हैं, दरअसल में इनका उपयोग जो है आ, कुछ ऐसे पेशेंट हैं जो मानसिक रोग से ग्रसित हैं, आ, कुछ डिप्रेशन वाले हैं, किन्हीं को नींद नहीं आती है, उनकी सहायता के लिए यानी उनके लाभ के लिए ये दवा दी जाती है। लेकिन कुछ लोग जो हैं इसका गलत उपयोग करते हैं, बार-बार इसका उपयोग करने लगते हैं, नींद नहीं आई फिर वही ले लिया, तो इस तरीके से वो बॉडी जो है वो क्या हो जाती है, एडिक्ट हो जाती है। कई बार जो है धार्मिक अनुष्ठानों में है उसमें भी इसका उपयोग किया जाता है, कई उत्सवों में इसका उपयोग किया जाता है। तो वास्तविक उद्देश्य से न लेकर यदि किसी और तरीके से इन ड्रग्स का उपयोग किया जा रहा है तो ये जो है निश्चित रूप से एक समाज के लिए कहना चाहिए, युवा वर्ग के लिए, किशोर वर्ग के लिए जो है बहुत बड़ी समस्या है। और इस समस्या के लिए ही ये जो टॉपिक है अपना ट्वेल्थ के बायोलॉजी के सब्जेक्ट में रखा गया है। आप भी युवा पीढ़ी हैं, आप इस चीज़ को समझेंगे, हर एक के बारे में जानेंगे, बेसिकली इनका जो है काम क्या होता है, ये किस तरीके से बॉडी को अफेक्ट करती हैं। तो जैसे हमने ऐसे कुछ औषधियाँ या ड्रग्स की बात की, ऐसे कुछ और भी नशीले पदार्थ हैं जिनका उपयोग जो है वो किशोर वर्ग और युवा पीढ़ी करती है, बड़े लोग भी करते हैं, प्रौढ़ अवस्था के वृद्ध लोग भी करते हैं। जैसे आपने तंबाकू का नाम सुना होगा।
तंबाकू जो है 400 साल से भी और बहुत पहले से जो है भारत में इसका उपयोग होता आ रहा है। ये तंबाकू जो है निकोटियाना टैबेकम नामक प्लांट है, उसकी सूखी पत्तियाँ हैं। तो इसको तंबाकू में निकोटिन रहता है, एल्कलॉइड्स होते हैं। तो इसको जो लोग हैं या चिलम में या सिगरेट में या बीड़ी में उसको लेते हैं, या फिर इसको जो है इसकी सूखी पत्तियों को ऐसे भी फक लेते हैं, या फिर पान के साथ इसको लेते हैं। तो ये जो इसमें जो निकोटिन है वो बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है हमारे शरीर के लिए। अब इसकी बेसिकली बात करें तो तंबाकू में जो है इसके तीन सौ से ज़्यादा रासायनिक पदार्थ पाए जाते हैं। तो ये रासायनिक पदार्थ जो है कौन-कौन से हैं, जैसे हमने निकोटिन की बात की, कुछ एल्कलाइड्स की बात की, पॉलीसाइक्लिक एरोमेटिक्स हैं, इसमें हाइड्रोकार्बन है, कार्बन मोनोऑक्साइड है। तो इस तरीके की ये जो रासायनिक पदार्थ हैं ये कैंसर को प्रेरित करते हैं। इनमें से जो 16 पदार्थ तो कैंसर को ही प्रेरित करते हैं, और इसमें जो कार्बन मोनोऑक्साइड है वो भी बहुत हार्मफुल है। तो जैसे ये बॉडी में जाती है ये एक्चुअली ऑक्सीजन के संवहन को जो है वो प्रभावित करती है। तो इस तरीके से ये तंबाकू भी एक नशीला पदार्थ है जो आ, लोग लेते हैं, हर पीढ़ी के लोग लेते हैं इसको। अब इसका यदि प्रभाव देखा जाए, यानी बॉडी में ये कैसे किस तरीके से किन किन अंगों को प्रभावित करता है, तो मुख्य रूप से देखा जाए तो ये सेंट्रल नर्वस सिस्टम यानी कि ब्रेन को, और जो ट्रांसमिशन माने इम्पल्स ट्रांसमिशन है, यानी जो आवेग संचरित वाला मार्ग है उसको ये प्रभावित करता है। किडनी की ये क्रियाशीलता को बहुत कम कर देता है। और दूसरी बात जो है, तंबाकू को जिन लोग धुएँ के रूप में लेते हैं, यानी स्मोकिंग के रूप में लेते हैं, सिगरेट में जैसे रहता है, तो स्मोकिंग करने वाले जो लोग हैं उनमें गले और लंग्स के कैंसर के चांसेस जो हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। और जिन लोग चबाते हैं तंबाकू को तो उनमें मुंह का कैंसर हो सकता है। यदि प्रेग्नेंट लेडी ले रही हैं तो क्या हो सकता है, वो भी स्मोकिंग करती हैं, वो भी क्या है देखा देखी कर लिया, घर परिवार में कर रहे हैं तो कर लिया, तो वो प्रेग्नेंट लेडी के जो गर्भस्थ शिशु है उसको बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है, उसका विकास रुक सकता है, उसमें कहना चाहिए कि प्री मैच्योर डिलीवरी हो सकती है और इवन गर्भस्थ शिशु की डेथ भी हो सकती है। तो ऐसे जो है बहुत ज़्यादा इसके हानिकारक इफ़ेक्ट हैं। और अमाशय को भी बहुत ज़्यादा ये प्रभावित करता है। तो अमाशय में क्या है, इसकी अम्लीयता बढ़ जाती है, जैसे मुंह में लोग रखे रहते हैं तो लार का सिक्रेशन बढ़ जाता है, अमाशय में उसकी अम्लीयता बढ़ जाती है, तो जिसके कारण अल्सर होने का चांसेस जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तंबाकू जो है वो एड्रिनल ग्लैंड को भी प्रेरित करता है, एड्रिनल ग्लैंड एड्रीनेलिन हार्मोन ज़्यादा सिक्रेट करने के लिए। और ये एड्रीनेलिन क्या करता है, हार्ट रेट को बढ़ा देता है, ब्लड प्रेशर को हाई कर देता है।
असल में जब भी कोई व्यक्ति जो है सिगरेट का पैकेट खरीदता है, तब साफ साफ तौर पर उस पर जो है वो स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, ये कानूनी चेतावनी जो है उस पर लिखी रहती है। लेकिन हर एक व्यक्ति की उस पर नज़र जाती है, लेकिन उस चेतावनी को दरकिनार करके फिर भी जो है लोग क्या करते हैं, स्मोकिंग करते हैं, वो निकोटीन लेते हैं, तंबाकू लेते हैं। असल में ये लेने से फिर इम्यून सिस्टम भी इफ़ेक्ट होता है। हमने अभी प्रतिरक्षा तंत्र की बात की है तो पिछले वाले पार्ट्स में तो प्रतिरक्षा तंत्र यदि वीक हो गया तो और जो बीमारियाँ हैं, मतलब और जैसे टीबी हो सकता है, जैसे हमने अभी कैंसर की भी बात की है, डिसेंट्री है, कोलरा है, न्यूमोनिया है, ये जो है ये और बीमारियाँ के होने के चांसेस जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो इस तरह से ओवरऑल देखा जाए तो ये नशीले पदार्थ जो हैं एक तरह से अपने शरीर को ख़राब करने वाले ही होते हैं। लेकिन युवा पीढ़ी जो है बार बार इससे अट्रैक्ट होती है और फिर इसकी एडिक्ट हो जाती है। अब हम एक और नशीले पदार्थ की बात करते हैं। वो नशीला पदार्थ क्या है? अल्कोहल है। अल्कोहल को है शराब के रूप में लेते हैं। अब ये मेन रूप से जो है एथाइल अल्कोहल को लिया जाता है। ये शराब जो है एक तरह का नशा है, लोग मानते नहीं हैं। हालाँकि इसको लेने से जो है वो तुरंत एक मिनट में जो है वो अमाशय में अवशोषित कर लिया जाता है और फिर ये ब्लड सर्कुलेशन के ज़रिए हर जगह पहुँच जाता है और इसको पीने के बाद तुरंत जो है बेहोशी सी आने लगती है, नींद आने लगती है। एक तरह का कहना चाहिए जो नशा है, लेकिन वो आ, माना जाए तो एक तरह का विष है, जहर है। वो किस तरीके से, ऐसे कुछ लोगों ने इस, इस पर एक्सपेरिमेंट भी किया। एक प्रतिशत अल्कोहल में यदि एक फेराटीमा यानी केचुआ को यदि डाल के रखा तो वो कुछ समय पश्चात वो मर गया। तो उसके इफ़ेक्ट को देखा जा सकता है। तो ये अल्कोहल जो है वो शराब शराब जो है ताड़ी, ब्रांडी, शैम्पेन, रम, तौड़ी आदि रूप में ली जाती है। और इसमें जो है अल्कोहल का यानी एथाइल अल्कोहल का जो परसेंटेज है वो भी अलग अलग रहता है। तो जैसे कि ताड़ी है उसमें जो है फाइव परसेंट रहता है, बियर है उसमें थ्री टू फाइव परसेंट रहता है, यदि वाइन की बात करें तो उसमें फिफ्टीन परसेंट रहता है और यदि रम की बात करें तो पचास से साठ प्रतिशत अल्कोहल जो उसमें रहता है, जो सबसे ज़्यादा है। तो इस तरीके से जो है वो एथाइल अल्कोहल लिया जाता है और शरीर को ये प्रभावित करता है। तो ये जो एथाइल अल्कोहल है ये नेचुरली नहीं पाया जाता है, प्रकृति में प्राकृतिक रूप से नहीं पाया जाता है। जैसे हमने और की बात की थी, अफीम की बात की थी, हमने भाँग वाले पौधे की बात की थी कि उनसे एक्सट्रैक्ट करके निकाला जाता है। तो ये अल्कोहल जो है नेचुरली नहीं मिलती है। तो इसको बनाया कैसे जाता है, इसका प्रिपरेशन कैसे किया जाता है? तो जैसे गेहूँ है, जौ है, ओट है, आलू, गुड़, अंगूर है, पाम जूस है, महुआ के फूल हैं, इनमें कार्बोहाइड्रेट होता है और इनके जो कार्बोहाइड्रेट है इसमें एक प्रक्रिया कराई जाती है किण्वन की, यानी फर्मेंटेशन की क्रिया कराई जाती है, जिस प्रक्रिया के ज़रिए जो है ये अल्कोहल तैयार होता है। और इस प्रक्रिया के तैयार करने में भी, यानी इस अल्कोहल के तैयार करने में एक तरह का यीस्ट जो है वो कवक, उसका उपयोग किया जाता है। दरअसल देखा जाए तो ये यीस्ट जो है इसका ये एनारोबिक रेस्पिरेशन है। तो जब ये इंडस्ट्रियल लेवल पे बनाया जाता है तो यीस्ट को डाला जाता है। यीस्ट सूक्ष्मजीवी है, वो एनारोबिक रेस्पिरेशन करता है, वो जो कार्बोहाइड्रेट है, जो शुगर है, उसको लेता है अपने भोज्य पदार्थ के रूप में और उसको वो एथाइल अल्कोहल में बदल देता है और कार्बन डाइऑक्साइड बनती है। तो कार्बन डाइऑक्साइड तो गैस है, वो उड़ जाती है। एथिल अल्कोहल जो है वो द्रव के रूप में जो है वो शेष रह जाता है। तो इस तरीके से इस अल्कोहल को तैयार किया जाता है। शुद्ध रूप में जो है इसमें जल नहीं होता है, यानी परिशोधित करके अल्कोहल को बनाया जाता है, लेकिन फिर धीरे धीरे इसमें जो है जल की मात्रा मिलाई जाती है। अब इसका यानी शराब का यदि शरीर में प्रभाव देखें तो वो किस तरीके से शराब लेने वाले, जो अल्कोहल लेने वाले हैं, उनके शरीर को प्रभावित करता है। तो सबसे पहली बात जो है इसमें नर्वस सिस्टम प्रभावित होता है। तो ब्रेन की जो कंट्रोल पावर है, हम सभी जानते हैं कि हमारा शरीर को कंट्रोल करने वाला मस्तिष्क है, लेकिन उसकी ही पावर यानी उसकी ही क्षमता जो है वो क्या हो जाती है, कम हो जाती है। अब शराब पीने के बाद जो है सही गलत आ, को समझने की भी क्षमता ख़त्म हो जाती है। अब अल्कोहल पीने के बाद फिर पारिवारिक कलह भी होते हैं, यानी झगड़े होते हैं। अब चूँकि ये महँगा पदार्थ है तो आर्थिक स्थिति भी प्रभावित होती है। ऐसे जो आ, मतलब जिनकी आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है और ये इसको लेने के यदि आदी हैं तो चूँकि महँगा है तो घर में जो है कलह का ये कारण भी बन सकता है। और शरीर में यदि देखा जाए तो सबसे ज़्यादा ये लिवर, किडनी, स्टमक और हार्ट को प्रभावित करता है। इसमें भी सबसे ज़्यादा जो है वो लिवर और स्टमक को प्रभावित करता है। चूँकि लिवर और स्टमक से जो है कुछ जूस सीक्रेट होते हैं, तो इसको पीने के बाद ये चूँकि ब्लड सर्कुलेशन में पहुंच जाता है तो पाचक रस जो है लिवर में और आमाशय में पाचक रस अच्छे से नहीं बन पाते हैं, जिससे इनका खाना जो है अच्छे से पचता नहीं है।
तो इस तरीके से ये प्रभावित करता है, किडनी को भी प्रभावित करता है और फिर इम्यून सिस्टम भी इससे प्रभावित हो जाता है। जैसे हमने पहले भी बात की थी कि इम्यून सिस्टम यदि वीक हो जाएगा तो दूसरे बीमारियाँ टीबी है, निमोनिया है, ये सब लगने के चांसेस बढ़ जाते हैं। कैंसर होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। लिवर कैंसर जो है मे बी इसके कारण हो सकता है, लिवर प्रभावित होता है। तो कहना चाहिए कि नशीले पदार्थ चाहे जिस भी तरीके के हैं, हमने शुरुआत से जो बात की आ, कुछ पौधों से प्राप्त होने वाले थे, कुछ संश्लेषित किए गए थे, कुछ ये तंबाकू की हमने बात की, अल्कोहल की बात की, तो ये नशीले पदार्थ जो है एक तरह से ये व्यसन है और इस पर जो है निर्भरता जो है जो लेता है उसकी बढ़ते जाती है। अब ये निर्भरता बढ़ते जाती है तो जैसे हमने बात की थी कि कुछ तो ठीक है ये एज अ मेडिसिन के फॉर्म में काम आते हैं, लेकिन यदि इच्छा शक्ति नहीं है, मतलब प्रबल नहीं है, इच्छा शक्ति प्रबल नहीं है, तो इससे छुटकारा पाना जो है बहुत मुश्किल होता है। एक बार शुरुआत जो है इंसान जो है वो क्यूरियोसिटी वश ले लेता है, उत्सुकता वश ले लेता है, लेकिन उसका दूरगामी परिणाम जो है बहुत घातक होता है। शराब पीने से जो है अपराध भी बहुत ज़्यादा होते हैं और आपने देखा होगा कि रोड एक्सीडेंट्स भी जो है वो शराब पीने के कारण यदि ड्राइव कर रहे हैं तो वो ज़्यादा होते हैं। तो शराब पीने के बाद ऐसे बहुत सारे अपराध भी होते हैं। तो इस तरीके से ये शराब जो है बहुत ज़्यादा जो है वो शरीर को प्रभावित करती है, तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करती है, तो इससे बचना चाहिए। अब हम देखते हैं कि जो किशोर वर्ग है, युवा वर्ग है, वो क्यों इनके प्रति अट्रैक्ट होता है, क्यों ड्रग्स को लेने के लिए वो प्रेरित होता है, कैसे वो आकर्षित होता है। तो यदि हम किशोरावस्था की बात करें तो किशोरावस्था जो है एक अवधि भी है और एक प्रक्रिया भी है, और ये अवधि जो है कहना चाहिए 12 से 18 वर्ष तक की होती है। अब इस उम्र में बहुत सारे जो हैं वो शारीरिक कह लो, व्यवहारिक कह लें, मानसिक कह लें, मनोवैज्ञानिक कह लें, तो ये बहुत सारे जो है अंतर हो, परिवर्तन आते जाते हैं बॉडी में। तो एक तो ये चेंजेस आते रहते हैं और फिर इस उम्र में कुछ नया करने की उनमें एक उत्सुकता रहती है, जिज्ञासा रहती है हर किसी चीज़ को जानने की, जोखिम उठाने की उनमें एक कहना चाहिए एक इच्छा स्वतः से आती है। तो इस तरीके से ये सब जो चेंजेस आते हैं उनकी बॉडी में, तो ये सारी परिस्थितियाँ जो हैं वो इनको ऐसे औषधियों के प्रति, ऐसे ड्रग्स के प्रति, ऐसे नशीले पदार्थों के प्रति जो है वो आकर्षित करती है। तो अब हम एक एक करके देखते हैं कि ऐसे कौन से रीजंस हैं जिसके कारण युवा वर्ग, किशोर जो है उस ओर आकर्षित होते हैं। कम उम्र के लड़के लड़कियां हैं, स्कूल लाइफ के जो बच्चे हैं, इवन छोटी क्लासेस के बच्चे हैं, वो भी प्रेरित हो जाते हैं। तो क्या कारण है? तो सबसे पहला जो कारण है वो क्यूरियोसिटी है, उत्सुकतावश है। तो जैसे हमने पहले ही बात की ना कि उसको वो जानना चाहते हैं, चखना चाहते हैं, देखना चाहते हैं वो है क्या चीज़। तो इस वर्ष वो लेने का साहस करते हैं और फिर एडवर्टाइज भी बहुत सारे आते हैं, चाहे समाचार पत्र हो, टेलीविज़न हो, यदि वो मूवी कोई देखते हैं तो उसमें भी यदि कोई पी रहा है, कोई ले रहा है, तो उसको भी देख के जो है वो क्यूरियस होते हैं उसको लेने के लिए। तो ये उत्सुकतावश हो गया। फिर क्या है कि अद्भुत आनंद की प्राप्ति। तो ऐसी किशोर वर्ग में धारणा है कि इसको लेने से अद्भुत आनंद हो मिलता है, लेकिन ये धारणा वास्तविक नहीं होती है। लेकिन उसको लेने के लिए जो है, चूँकि कुछ ऐसे पदार्थ नशीले हैं कि वास्तविक स्थिति से दूर चले जाते हैं, रोमांच पैदा हो जाता है, सनसनी पैदा हो जाती है बॉडी में, तो इसलिए उसके लिए जो है ये उस ओर आकर्षित होते हैं कि लेके देखते हैं। आ, फिर आ, कुछ जो है निराशा या किसी को चिंता रहती है तो उसको दूर करने के लिए लेते हैं। कुछ ऐसे जो है सामाजिक दबाव के कारण लेते हैं, मतलब किसी पार्टी में गए तो उसको फोर्स किया जाता है कि तुम ये लेके देखो, तो उसके कारण भी जो है वो लेना स्टार्ट करता है और फिर धीरे धीरे उसको वो एडिक्ट हो जाता है। आ, कुछ जो है ऐसा सोचते हैं कि इसको लेने से कार्य क्षमता बढ़ जाती है, तो ऐसे कुछ हैं मतलब। ड्रग्स जिसके लेने से जो है ब्रेन की सतर्कता और जागने की क्षमता बढ़ जाती है। तो खिलाड़ी जैसे लेते हैं कोकीन का ड्रग लेते हैं, तो इस तरीके से वो सोचते हैं कि कार्य क्षमता बढ़ जाएगी तो ये ले लेते हैं। कुछ सोचते हैं कि दर्द है बॉडी में तो उससे राहत के लिए ले लेते हैं, आराम पाने के लिए लेते हैं। कुछ ऐसा सोचते हैं कि इसको लेने से जो है वो सर्व सुविधा संपन्न व्यक्ति माने जाएंगे, समाज में उनकी प्रतिष्ठा रहेगी, तो इस कारणवश लेते हैं। तो ये ऐसे कुछ रीजंस हैं जिसके कारण जो है वो किसी नशीले पदार्थ को लेने की शुरुआत होती है। अब जो ये बच्चे या जो युवा वर्ग जो लेते हैं, अगर कम उम्र के हैं तो इसमें जो है यहाँ उनको इनसे अलग करने का, यानी नशीले पदार्थों से दूर करने के लिए एक स्वस्थ और स्वच्छ समाज जो है हमारे आसपास रहे उसको बनाने के लिए जो है कौन-कौन जिम्मेदार हो सकता है, उसमें टीचर्स भी इन्वॉल्व हो सकते हैं, पेरेंट्स भी हैं और समाज के अन्य लोग हैं वो भी शामिल हो सकते हैं, ताकि युवा पीढ़ी जो है, जो एक देश की स्ट्रेंथ होती है, एक शक्ति होती है और जो आ, कुछ भी कर गुजरने के लिए वो सक्षम होती है, तो यदि उनकी शक्ति को पहचान कर इनका, इनकी शक्ति का, इनकी ऊर्जा का उपयोग कहीं और किया जाए तो वो बेहतर समाज बन सकता है। आर्थिक उन्नति में भी जो है इससे देश को फ़ायदा हो सकता है। तो कुछ ऐसे सिम्टम हैं, कहना चाहिए कुछ लक्षण हैं, यदि उनकी पहचान कर लें, पेरेंट्स कर लें, टीचर्स कर लें, तो शुरुआती दौर पे कहना चाहिए आइडेंटिफाइड हो सकते हैं। तो अब क्या-क्या सिम्टम होंगे, तो जो बच्चों लगातार एक उनका जो एजुकेशनल फील्ड है, यदि बहुत अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं, तो यदि अचानक से कम हो जाता है, शैक्षिक क्षेत्र में उनका प्रदर्शन परफॉर्मेंस यदि कम हो रहा है, तो ये पॉइंट आउट करने वाली बात रहती है। फिर वो बच्चा जो है अकेले रहना चाहता है, और जैसे हमने बात की थी कि किशोरावस्था में बहुत सारे चेंजेस आते हैं, तो हो सकता है किसी दबाव के कारण डिप्रेशन में आ जाता है, कोई मानसिक तनाव रहता है, चिंता रहती है, तो वो अलग होने लगता है। आ, या फिर आ, कहना चाहिए उनके सोने, उनके खाने की आदतों में यदि परिवर्तन आ जा रहा है, यदि उनके हेल्थ में कोई परिवर्तन आ जा रहा है, जैसे वज़न घट रहा है या बढ़ रहा है, तो पर्टिकुलर उस व्यक्ति को यदि गौर किया जाए, चाहे टीचर्स हो चाहे पेरेंट्स हों, तो ये शुरुआत दौर पे हम ये पता कर सकते हैं। और धीरे-धीरे फिर उनकी आदतों को पता कर सकते हैं, वो क्या ले रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, किससे मिल रहे हैं। तो ये एक तरीका रहता है उनकी पहचान का। अब ओवरऑल हमने जो बात की थी कि ऐसे बहुत सारे नशीले पदार्थ जो हैं जो युवा वर्ग लेते हैं, अब इसकी रोकथाम कैसे करें। अभी तो हमने ये लक्षणों की बात की कि क्या-क्या सिम्टम हो सकते हैं, क्या-क्या दिखते हैं उनमें। ऐसे वाले बच्चे जो हैं कॉलेज स्कूल वाले जो हैं वो एब्सेंट भी रहते हैं ज़्यादातर, क्योंकि इधर-उधर जाते हैं। तो रोकथाम कैसे करें? तो सबसे पहले जो है पेरेंट्स का एक प्रेशर रहता है बच्चे पर कि उनकी जो क्षमता है उसको वो बाहर निकालना चाहते हैं, मतलब कि उनके जो परफॉर्मेंस है वो बेहतर रहे, तो वो एक तरह से एक प्रेशर फील करता है और उस प्रेशर में जो है हो सकता है वो मानसिक दबाव को महसूस करे और फिर हो सकता है वो डिप्रेशन में चला जाए। और डिप्रेशन में जाएगा तो फिर क्या होगा, वो निश्चित रूप से ऐसे कुछ नशीले पदार्थों की ओर आकर्षित हो सकता है। तो ऐसा दबाव जो है बच्चों को ना दिया जाए कि एक्स्ट्रा एफर्ट्स करें वो।
तो इस तरीके से उनको इस तरह की शिक्षा दी जाए, वो टीचर्स के ज़रिए दी जाए, पेरेंट्स के दिए जाए जा दिए जाए उनकी उनकी काउंसलिंग की जाए, परामर्श दिया जाए और फिर उनकी ऊर्जा को किसी और डायरेक्शन में भी लिया जा सकता है। जैसे उनकी कोई हॉबीज़ हैं, पेंटिंग है, डांसिंग है, म्यूज़िक है, कुछ और है, गेम्स हैं, उनको गेम्स खेलना पसंद है। तो पढ़ाई के साथ साथ बच्चे यदि कुछ और एक्टिविटीज़ भी करते हैं तो डेफिनेटली वो क्या रहते हैं, उनका एक बिज़ी शेड्यूल रहता है। तो ये एक तरीका है किशोरावस्था के बच्चों को संभालने का, क्योंकि ये उम्र बहुत नाजुक होती है, तो इस उम्र में ही बच्चे जो हैं बहुत जल्दी वो आकर्षित हो जाते हैं। फिर जो आस पड़ोस के लोग हैं या उनके जो साथी लोग हैं, यदि मान लो कोई बच्चे ने देख लिया और पेरेंट्स को आके बता रहे हैं, तो उनकी मदद से भी क्या किया जा सकता है, उनके अंदर जो प्रॉब्लम्स हैं उनको सुन के सॉर्ट आउट किया जाए तो तो भी एक ये तरीका हो सकता है, क्योंकि वो जिस प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं, हो सकता है वो प्रॉब्लम यदि सॉल्व हो गई तो फिर आ, कहना चाहिए वो एक आ, जो मानसिक तनाव है उससे वो उबर जाते हैं। एक ये तरीका हो गया। और फिर आसपास के लोग भी इस तरीके के रहें कि जो मतलब इससे अवॉइड कर रहे हों। और बेहतर है कि हम अपने घर के बच्चों को इस तरीके से प्रेरित करें, स्वच्छ स्वस्थ वातावरण निर्मित करें। और फिर यदि मान लो कोई बच्चा इस ड्रग लेने के दलदल में यदि फंस चुका है तो फिर एक ट्रीटमेंट होता है, यानी कहना चाहिए कि मेडिकल ट्रीटमेंट होता है, तो वो एक साइकोलॉजिस्ट और साइकियाट्रिस्ट की मदद से जो है उनको इनसे छुटकारा दिलाया जा सकता है। लेकिन ये सारे काम जो हैं बहुत स्लोली होते हैं, बहुत धीमी गति से होते हैं और पेशेंसली होते हैं। तो सबको इसमें लेकर, यानी टीचर्स भी इन्वॉल्व रहेंगे, पेरेंट्स भी होंगे और सोशली मित्र वगैरह हैं वो भी यदि इन्वॉल्व रहेंगे तो कहना चाहिए कोई भी किशोरावस्था का जो बच्चा है यदि वो उस ओर प्रेरित हो रहा है तो उसको रोका जा सकता है।